कीटों में श्वसन। मनुष्यों ही की तरह कीटों को भी जीवित रहने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है। मनुष्यों ही की तरह वे अपशिष्ट के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड को उत्पन्न करते हैं। लेकिन मनुष्य के विपरीत टिड्डा, घरेलू मक्खी, तिलचट्टे इत्यादि कीटों में फेफड़े नहीं होते। कीटों में जिस प्रक्रिया से गैसों का विनिमय होता है, उसे विसरण कहते हैं।